हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मैं चैनल मैं अनामी का आज आपके लिए जो मोवी लेके आई हूँ उसका नाम है वेंपायर सक्स जो 2010 में रिलीज हुई थी और ये काफी जादा सूतिया मोवी है लेकिन आप हस हस के लोट पोट हो जाएंगे तो आएए मोवी शुरू करते हैं सेंड सिल्वाडर में फेस्टिवल की दोरान एडवर्ड सनलाइट में अपने कपड़े उतार दीता है दरासल्म वो सुसाइट करने जा रहा है और बैका उसे रोकने आती है और उसे कपड़े उतारती देख एडवर्ड फैन क्लब की लड़की कहती है एडवर्ड पैस्ट हो लेकिन तभी पीछे से जैक अप फैन कलब की लड़की आकर प्राती है नहीं जैक अप बेस्ट है और एडवर्ड की फैन को फार्वरे से मारती है और फिस जैक अप और एडवर्ड की चाहने वाली लड़कों के बीच फाइट होने लगती है वहाँ एडवर्ड अपनी पैंट को भी उतार देता है, लेकिन उसके प्रोडक्टिव पार्ट की जगा वहाँ एक दिव्य गोला होता है, जिसे देखकर डारों को गुसा आजाता है. और वो एड़वर्ट को मानने का इशारा करता है. बैका एड़वर्ट को बचाने के लिए चलाम लगाती है, और मूवी का फ्लैश पैक शरूर हो जाता है, और बैका को हम उसके डैट के साथ देखते हैं. बैका की मॉम तैगर वुद्स को डेट कर रही है, इसलिए वो अपने डैट के साथ रहने आ गई है, और वो पैसिविक नौर्थ वेश्टन की पॉपुलेशन बता रही होती है, जो की फिलहाल 3,120 है, लेकि तब हम एक वेमपायर को एक लड़की का खून चुशते वे देख और उस टाउन की पॉपुलेशन 3,119 हो जाती है, उसके डैट कहते हैं कि तुम काफी बड़ी हो गई हो और तुमारे बूप्स भी, और टाउन के अंदर आने पर उसे वहाँ इंसानों की जगा सब वेमपायर दिखते हैं, वो घर आती है, जहां उसका डैट उसे उसका रू तील हो चुका है, फिर वो बैका के मुँ में पैसी फायर लगा दीता है, बैका कहती है कि अब वो बड़ी हो गई है, फिर वो उसे बेबी कैरियर में बठा कर जेकब और उसके डैट से मिलवाने लाता है, और कैरियर तूट जाता है, बैका जेकब की डैट से कहती कि आप अ प्रटन समान है जैसे कुछ फील नहीं होता फिर बैका और जेकब के डैट पीछे बॉक्सिंग भॉक्सिंग खेलने लगते हैं और जेकब बैका से पूछता है कि तुम्हें याद है कि हम बच्छत में डॉक्टर डॉक्टर खेलते थे तब एक कैट आकर जेकब को विचलित कर के लगते हैं और डेक नाम का लड़का उसे मुक्का मारता है और तब वहां रिक आता है और बैका ये प्रॉम्ट पर चलने के लिए पूछता है लेकिन तभी पीछे से लड़की आती है ऐगे को फो किस करने लगतेए और ऐंजलिपका केहती है कि आगर उसने रिक को टच भ Angelika से पूछती है कि वो कौन है Angelika लडगे को देख कर उनका नाम बताने लगती है Becca कहती है वो जरसी वाले मुस्टंडी नहीं वो जो उनके पीछे पीला सा लड़का है Angelika कहती है कि उसका नाम Edward है लेकिंट मुझे उसमें ज़्यादा इंटरेश्ट नहीं है मुझे जॉन पसंद है फिर बैका एडवर्ट की फेस्बुक को चेक करती है और फिर वो एडवर्ट और बैका एक दूसरे को देखने लगते हैं बैका क्लासरूम में एंटर करती है और एडवर्ट भी वहां होता है बैका फैन के आगे खड़ी हो जाती है जिसके वज़ा से उसकी शरीकी बद्वु एडवर्ट की नाग को चलने कर देती है और उस पर से टीचर बैका को एडवर्ट के बगल में बैठने को कहता है और एडवर्ट बद्वु की वज़ा से अपना मुख कवर कर लेता है और फिर दोनों बाते करने लगते हैं और फिर टीचर वेंपायर डायरीस की बुक निकाल का पढ़ाने लगता है बैका एडवर्ट से पूछती है कि बायोलोजी के क्लास में ये सूतियां हमें वेंपायर डायरीस भी हो पढ़ा रहा है इस पर एडवर्ट गुसा हो जाता है और बताता है कि 80's में कोक और 90's में ग्रंच और अब ये एरा वेंपायर्स का है और ये सूपर ट्रेंडी है और फिर एडवर्ट के बैक से अपल आइरन बाल और एक बच्चा निकलता है और एडवर्ट उन्हें सरकस की बाल्स की तरह उच्छाने लगता है और सब को फिर से बैग में डाल देता है और आइरन बाल बच्चे के उपर गिर जाती है जिसके वज़े से वो रोने लगता ह और अगले सीन में वैंपायर फिशरमेन को मानने आते हैं लेकिन वो उन्हें चितोष चिप्ष दे कर बटाने की कोशिश करता है चिप्स कहा कर उन्हें याद आता है कि वह तो अदमी को मानने के लिए आये थे फिवो उससे पूछते हैं कि तुम जानते हो कि हम कौन हैं वो आदमी कहता है कि तो ब्लैक आइड पीस हो इस पर वाइट वैंपायर पूछता है कि सब को ऐसा क्यों लगता है कि हम ब्लैक आइड पीस हैं और फिवो फिशरमेन को मा डालते हैं वहां बैका एडवर्ट को देख रही होती है और तब ही एक ट्रक आकर बैका को हिट करने ही वाला था कि एडवर्ट आकर से बचा लेता है और वो डेक से उस ट्रक को रोकता है और गर पाँच कर जैकब बैका को प्रपोस करता है और उसके लिए किफका बलूंस लेकर आया है लेकिन बैका जेकब से कहती है कि वो उसके लिए एक गे ब्रदर की तरह है उससे जाला वो कुछ नहीं है और उसके दिए बलूंस को उड़ाकर फ्लावर्स को फेक देती है इस पर जेकब कहता है कि मैंने सुनाए कि तुम आज कल एडवर्ट के साथ घूम रही हो, उससे दूर रहो, जैकप के जान के बाद, डैट का को पैपर स्प्रेय देता है, उसकी प्रोटक्शन के लिए, और फिर उसे ट्रेनिंग देने लगता है, और कहता है, दिखाओ किलर से कैसे बचोगी, बैका डैट के उपर स् जबर रहा है, उसकी मुच्छे निकाल दो, बैका अपनी डैट की मुच्छे निकाल देती है, एडवर्ट बैका के बेडरूमे आता है, वो सो रही है, वो उससे कहता है, कि तुम्हारी सांसों की आवाज ही मेरे लिए सबसे बड़ा गिफ्ट है, तब ही बैका पाद मार दे वो से प्रॉमिस साथ चलने को कहता है, बैका मान जाती है, फिर बैका उसके साथ जबरदस्ती इंटिमीट होने लगती है, एडवर्ट उसके सीर पर शोकेस उठाकर मार देता है, बैका कहती है, कि उसे रफ चीज़े काफी पसंद है, और फिर वो अपने कप्र उतार देती ह और उसने अंदर लाइट्स वाली ब्रा और पैंटी पहनी होती है, एडवर्ट कहता है, मुझसे दूर हो वरना मैं खुद को रोक नहीं पाऊंगा, लेकिन बैका उस पर चड़ने लगती है, एडवर्ट बैका को उचालता है, और वो सीलिंग तोर कर बाहा निकल जाती है, और दूसी तरफ से अंदर आ जाती है, एडवर्ट बैका को समझाता है, कि वो जब भी इन सब चीजों के लिए तयार होंगे, तो वो धीरे धीरे शुरुआत करेंगे, एडवर्ट बैका को अपने खर अपनी फैमिली से मिलवाने लाता है, और फिर उसके माम उसे फिंगर् और एरिश टैमपॉंस, बैका कहती है, कि उसके पीरट नहीं हो रहे हैं, एरिश कहती है, लेकिन वो आने वाने हैं, वो फ्यूचर देख सकती है, एरिश उसे गिफ्स खोनने को कहती है, और पेपर से बैका की फिंगर कट जाती है, और एक वेमपायर आकर उसकी खून को पी पीने लगती है, और वेमपायर के मुँ में बैका का खून लग जाता है, और वो बैका पर जपटते हैं, लेकिन एडवर्ड उनको श्टीम मशीन में बन करके टेमपरेचर को हाई कर देता है, और सबसे कहता है, कि जब भी किसी लड़की को लाता हूँ, आप से खाने के और एडवर्ड उस लड़के को अपनी फैमली के आगे सर्व कर देता है, एडवर्ड बैका से कहता है, कि मुझे पता है, जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम मेरे साथ सेफ नहीं हूँ, बैका कहती है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तो मुझे वैमपायर बना डालो, लेकिन एडवर्ड मना कर देता है, और कहता है, मैं इस चीज लिए अपने आपको कभी माफ नहीं कर पाऊंगा, और फिर बैका वहां लेट कर रोने लगती है, और वहां वही तीन वैमपायर सा जाते हैं, और कहते हैं, कि एडवर्ड हमारे लिए ट्रीट छोड़के गया है लेकिन फिर एडवर्ड आकर उसे बचाता है, और बैका को काटने के बाद एक वैमपायर का नकली जबड़ा निकल जाता है, एडवर्ड बैका के खोन को इस ट्रॉज से चूस कर उस जहर को पी लेता है, और बैका का 90% खोन पीकर उसके बाड़ी पिचक जाती है, एडवर् का इल्यूजन बैका से कहता है कि यहां से चली जाओ, यह बैकर्स काफी ड्रेंजर्स हैं, उन में से एक बैकर बैका के ऊपर बेर की खाली बॉटल फेकता है, जेकब के साथ बैका की फ्रेंशिप उसे सुकून देती है, उसे बैक चलाना सिखाता है, जब बैका को फिर से ख लगते हैं और वो ब्लैक आइड पीस को मार डालते हैं और फिर हम जेकब को देखते हैं जो काफी होट लग रहा है इस पीच एडवर्ड रियो चला गया है और अब बैका को खोने के गम को भुलाने के लिए मूवी देख रहा है और एरिश बताती है कि शायद बैका खत्रे मे हैं एडवर्ड पोचता है कौन बैका मैंने नौमल लड़कें को डेट करना बंद कर दिया है और फिर हम देखते हैं कि एडवर्ड लेड़ी का अगा को डेट करना श्रू कर देता है इरिश कहती है कि उसने अपने विजन से ये देखा है कि बैका खुद को बाइक चलाकर मा पतार देती हो इस बाद जैकब उसे अपना कांट्रेक्ट दिखाता है जिसमें लिखा होता है कि उसे हर 10 मिनट में अपनी शर्ट को रिमूव करना है उसके बाद जैकब अपने उपर डियो लगाता है और बैका उसे हवस की होटों से देखने लगती है एडवर्ड बैका के घर पर फोन करता है और जैकब फोन उठाता है और कहता है कि बैका के डैन्ट फुनरल पे गए है एडवर्ड को लगता है कि वो बैका के फुनरल में गए है एडवर्ड से साइट करने चला जाता है लेकिन एरिश को एक और विजन आता है और वो देखती है कि बैका जिन्द और उसका पीछे करने के लिए उसके पीछे भाग जाता है इरेश बैका को बताती है कि एडवर्ड प्रॉम में खुद को एकस्पोस करने वाला है और जलुट्री उसे मार देगा एडवर्ड जलुट्री को भरकाने का फैसला करता है और एक शक्तिशाली और मादक वैमपायर इंसानों के सामने सूरज की रोशनी में खुद को उजागर करके उसे माणने के लिए वेंपायर्स को कहता है। पॉम पर पहुशने पर बैका एडवर्ट फैन गर्स और चैक अप फैन गर्स के वीच में फच जाती है। उसके बाद एक अमावस्या और एक ग्रहन होता है। बैका एडवर्ट के पास आती है और फिर वो दोनों इमोशनल हो जाती है। और पीचे से जटूरी एडवर्ट को उठा लेता है। बैका कहती है उसे छोड़ दो हमने अभी तक एक दूसरे के साथ घपा घप भी नहीं किया है। फिर बैका के डैट बैका के पास आती है और बैका डांस करने लगती है। बताती है कि शहर में जितने भी खून हो रहे हैं वो वेंपायर्स कर रहे हैं लेकिन डैट को लगता है कि वो प्रॉम की थीम के बारे में बात कर रही है। वहाँ प्रॉम किंग एंड कुएन अनाउंस होते हैं और जैटूरी और उसकी गर्ल फ्रेंड जीच जाते हैं जलोटरी। हैट डारों के बीच लड़ाई के बाद एडवर्ट को पैका को एक वेंपायर में बदलने के लिए मजबूर किया जाता है वरना वो बुरी तरह से मारा जाएगा। वो ऐसा करने के लिए केवल इस सर्थ पर सहमत होता है कि वो उसे शादी करेगी जिसे वो शिकार भी कर लीती है और मिट क्रेड़िट सीन में एडवर्ट के सीर पर जैक अप की फैन गुल्स हमला करती हैं एडवर्ट बच जाता है और मूवी के अंत में लड़की पर वेंप